नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Krishi Darpan blog. दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Godhan milking machine के बारे में, जो कि बिहार के एक छोटे से पशुपालक ने अपनी सुविधा के लिए खरीदा है। तो इस मशीन की क्या खासियत है, हम पूरा का पूरा डिटेल्स इस वीडियो में लेते हैं। उसके पहले मैं चाहूँगा कि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन का बटन प्रेस कर लेंगे, ताकि जब भी इस तरह का वीडियो डालूँ तो आपको अपडेट जो मिलता रहे। मशीन की खासियत बता दूँ तो आपको अगर आप एक से दो घंटे में अगर मिल्किंग करते हैं तो मशीन से बहुत जल्दी आपका समय का बचत होता है, लेबर का बचत होता है। इनकी मशीन से बहुत ही खासियत है। छोटे से फार्म में आप देख सकते हैं कि इन्होंने मशीन लगा रखा है, तो ये काफ़ी सराहना वाला बात है। तो आइए हम सर से बात करते हैं और जानकारी लेते हैं।
तो बहुत बहुत स्वागत है सर हमारा इस यूट्यूब चैनल पर।
नमस्कार सर।
सर आप अपना परिचय बता दीजिएगा सबसे पहले।
जी मेरा नाम अमरनाथ कुमार हुआ, घर पटना सिटी।
जी। अच्छा, तो ये डेयरी फार्म का लाइन में आप कितने साल पहले आए थे सर?
तीन साल पहले आए थे सर।
तीन साल पहले आए थे।
हाँ तीन साल।
तो पहले दुहाई मतलब कैसे करते थे पशुओं के?
हाथ से ही करते थे।
हाथ से करते थे।
हाँ
अच्छा, तो मतलब मल, मशीन से कितने दिनों पे कर रहे हैं, कितने दिनों से कर रहे हैं मशीन से?
वही करीब एक महीना से।
एक महीना से।
जी।
मतलब एक महीना पहले मशीन आप कैसे खरीदे थे सर?
हम ऑनलाइन ऑर्डर किए थे सर, वो यूट्यूब पे देख के, यूट्यूब पे देख के ऑनलाइन ऑर्डर किए तो उसमें हमको पूरी जानकारी दी गई।
अच्छा। अच्छा। अच्छा।
तो हमने पूछा उनसे कि पैस पेमेंट कैसे होगा, तो वो बोले कि देखिए सर, जो पेमेंट तीन हज़ार रुपये आपको ऑनलाइन पेमेंट करना होगा, उसके बाद आपको डिलीवरी के वक्त देना होगा।
जी। जी। अच्छा। अच्छा।
तो हमारे एगो साथी थे, वो उन्हीं से मशीन लिए थे वैसे ही ऑनलाइन, तो बोले कि नहीं सही बात है।
जी। हम्म,
तो हमको विश्वास हुआ तो हम ऑनलाइन तीन हज़ार रुपये जमा किए।
जी।
उसके बाद हमने जो जिस दिन का डेट था उस दिन हमको डिलीवरी एकदम हैंड टू हैंड मिल गया।
हाँ हाँ आ गया।
हाँ,
तो जब मशीन आपके पास नहीं थी तो मतलब क्या समस्या झेलना पड़ता था, इसके बारे में बताएंगे।
मशीन नहीं थी तो हमको सारा गाय दूहने में मान के चलिए कि दो घंटा का समय लगता था, दो घंटा डेढ़ घंटा करीब करीब लग जाता था।
अच्छा। जी।
अब मशीन ले लिए हैं तो हमको एक घंटे का बचत हो जाता है, एक घंटे का बचत हो जाता है।
अच्छा। तो ये Godhan milking machine ही आपने क्यों चुना? आपके पटना या आपके आसपास में बहुत सारे milking machine मिलते हैं, तो आपने इसको ही क्यों चुना सर?
सर जैसे देखिए मेरे पास एक डॉक्टर साहब आते हैं तो हमको बताएं कि देखिए आप नए हैं, मशीन खरीदना चाहते हैं, तो यहीं पर बगल में एक थी फार्म है ऐसे ही, तो वहाँ पर ढेर सारी पशु हैं, तो वहाँ भी Godhan milking machine ही हम देखें।
जी। अच्छा। जी। जी। अच्छा। अच्छा।
तो उनसे हमने पूछा कि सर आप इस मशीन को क्यों लिए, तो कि हम दस साल से यूज कर रहे हैं इसको, तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ा।
जी। हाँ हाँ। जी जी। अच्छा।
तो हम उनके पास दो दिन चार दिन दस दिन देखने भी गए, तो वहाँ से हमको अनुभव हुआ, तो हमको लगा नहीं हमको गोधन ही लेना है।
जी। हम्म हम्म हम्म। अच्छा, तो बहुत सारे लोगों का जो एक मन में भ्रम होता है, या मशीन अगर गाय के थन में लगाते हैं तो खून आने लगता है, तो क्या आप इस मशीन के साथ में ऐसा होता है क्या?
नहीं ऐसा कुछ नहीं है सर, कुछ नहीं है, कुछ नहीं है इसमें ऐसा कुछ।
ऐसा कुछ नहीं होता है। अच्छा, तो ये आपका मशीन जो है कितने पशुओं के लिए है सर?
ये दस पशुओं के लिए है सर।
दस पशुओं के लिए है।
जी।
तो जैसे अगर स्टार्ट करते हैं तो लगभग इसका मेंटेनेंस जो करना होता है, क्या करना, क्या क्या करना पड़ता है मेंटेनेंस में?
मेंटेनेंस में कहाँ इसको कुछ करना पड़ता है, बस एक तो ये ऑयल है, इसको ऑयल डालना होता है।
अच्छा। अच्छा, ये ऑयल डालना पड़ता है।
हाँ,
अच्छा, तो ये कितने दिनों पर डालना पड़ता है सर?
पंद्रह दिन पर सर।
कहाँ पे डाला गया इसमें?
इसमें इसमें खोल के इसको डालना पड़ता है।
अच्छा, इसमें। अच्छा जी जी जी।
यहाँ से आप निकाल सकते हैं इसको, यहाँ से आप निकाल सकते हैं, यहाँ से डाल सकते हैं।
पंद्रह दिनों पर। तो ऑयल का कितना खर्चा आता है सर?
हाँ, पंद्रह दिनों। ऑयल का तीस या चालीस रुपए के करीब करीब आता है।
तीस से चालीस रुपए का खर्चा सिर्फ पंद्रह दिनों पर तीस से चालीस रुपए।
हाँ हाँ,
और बिजली की खपत अगर देखा जाए तो कितना, कितने एचपी का मोटर है इस पे हाफ एचपी के 600 वाट का लिखा हुआ, मतलब 600 वाट बोलेंगे किसान साथियों तो आधा यूनिट है, यानी कि आधा यूनिट से थोड़ा सा ज़्यादा।
हाफ एच पी, हाफ एच हाँ, हाफ, हाँ, हाफ एच पी। हाँ,
अगर आपके पास आठ रुपये यूनिट या दस रुपये यूनिट भी है तो आपका अगर एक घंटा ये चलता है तो पाँच रुपये यूनिट ये खपत करेगा बिजली का। तो आइए सर से अभी जानने का प्रयास करेंगे। तो जैसे आप जब गाय के थन या भैंस के थन में लगाते हैं, सिर्फ गाय पे इस्तेमाल करते हैं, भैंस पे करते हैं?
जैसे इसमें सिस्टम दोनों का है सर।
अच्छा
जैसे हम गाय पे यूज करना चाहें तो 400 प्रेशर लेके चलेंगे, भैंस पे यूज करना चाहें तो साढ़े चार सौ प्रेशर लेके चलेंगे।
जी। अच्छा हाँ हाँ अच्छा, तो मतलब जब मशीन शुरुआत में आपने ऑर्डर किया था तो जब आपके पास आया तो क्या उन्होंने प्रॉपर ट्रेनिंग आपको दी थी इसके बारे में कि कैसे इसको लगाना है, कैसे नहीं लगाना है?
हाँ
क्या?
हाँ, वो सब हमने ऑनलाइन ही वो वीडियो दिए थे, बस वैसा ही हम कर लिए।
अच्छा, वीडियो उन्होंने दे रखा था।
हाँ, दिया था।
अच्छा, तो मतलब मशीन का जो सर्विस है कभी मतलब कुछ खराबी हुई है महीने दिन के अंदर में नहीं हुई है सर?
नहीं नहीं, अभी तक तो कुछ नहीं।
मतलब सर्विस उनके जो बर्ताव व्यवहार था गोधन वालों का, क्या उनका बर्ताव व्यवहार सब अच्छा लगा नहीं लगा?
बहुत बढ़िया लगा।
मतलब आपको कोऑपरेट पूरा सहयोग किए थे उसमें?
हाँ हाँ, पूरा प्रॉपर प्रॉपर एकदम कोऑपरेट किया।
गोधन की जो मिल्किंग मशीन है मतलब आपको कैसी लगी सर?
बहुत अच्छी है सर, बहुत अच्छी।
बहुत अच्छी है। क्या दूसरे लोग अगर आपसे कोई पूछने आता है तो क्या आप उनको ये उनको सलाह देंगे कि इस मशीन को ही खरीदे या दूसरी मशीन को खरीदे, ऐसा बताइए।
सलाह तो हम सही चीज़ का ही देंगे सर, अब उनके मन के ऊपर है।
जी, मतलब ये सही चीज़ है।
हाँ, ये सही चीज़ है।
अच्छा, तो जैसे यूज़ कर लेते हैं, इस्तेमाल कर लेते हैं, तो क्या क्या इनमें खास ख्याल रखना पड़ता है, इसके बारे में थोड़ा सा बताइएगा।
यूज करने के बाद इसको डेली धोना पड़ता है सर।
अच्छा, धोना पड़ता है तो मतलब क्या, कैसे धोते हैं? पाइप लगा, कैसे तार लगा के कैसे धोते हैं इसको?
नहीं, उसका बरस इसके साथ मिलता है धोने के लिए।
अच्छा जी
तो सबसे पहले हम बाल्टी में पानी लेते हैं, उसको इसके बाद इसको निकालते हैं असेंबली को।
जी जी।
असेंबली को निकालने के बाद उसका लिक्विड आता है वो भीम, भीम लिक्विड, हाँ नहीं साथ में देते नहीं, हम लोग लाते हैं।
अच्छा, लिक्विड भी साथ में देते हैं। अच्छा, आपको खरीद जी।
तो उसको चालू करने के बाद इसको उसमें डुबा के दो तीन बार बस ऐसे ऐसे कर देते हैं, बस डेली हम लोग करते हैं, बस उससे फिर हम लोग को कुछ दिक्कत नहीं का होता है।
हम्म हम्म। जी। अच्छा अच्छा जी।
का और एक ब्रश भी इसके साथ मिलता है पाइप उप में घुसा के साफ करने वाला।
अच्छा, तो जी जी। अच्छा अच्छा। तो अंत में अब एक सवाल आपसे हम ये करना चाहेंगे कि आपने ऑर्डर कैसे, आपने नंबर देखा यूट्यूब पे तो उनको आपने कॉल किया था, तो कॉल किए थे तो उधर से फिर आपको रिस्पांस दिया गया।
जब आप किया था जी, हाँ।
तो जैसे ऑर्डर दे दिया गया था कि इस तारीख को देना है तो उसी तारीख को मिला या कि पहले टोकन अमाउंट आपको कितना देना पड़ा था?
हाँ, उसी तारीख को मिला। हाँ, तीन हजार देना पड़ा।
तीन हज़ार देना पड़ा था, बाकी डिलीवरी के बाद यहाँ आके पड़ा था।
हाँ, आके, हाँ,
तो ये आपने कितने में खरीदी थी सर?
ये हम तो तेईस हजार में लिए सर,
तेईस हज़ार में। कितने पशुओं के लिए बताया गया था?
दस पशु के लिए जी।
दस पशु के लिए। कितने टाइम में मिल्किंग कर लेते हैं?
हमको तो एक घंटा करीब करीब लग जाता है सर।
एक घंटा मशीन से और बिना मशीन का दो घंटा।
हाँ बिना मशीन का दो घंटा।
अगर आप नहीं रहते तो क्या कोई और भी इसका इस्तेमाल कर, हाँ?
हाँ कोई भी यूज करता है इसको।
कोई भी कर लेता है, मतलब जैसे मेरे को दुहाई नहीं तो क्या मैं भी कर सकता हूँ?
हाँ कर सकता है हाँ। हाँ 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 आप भी कर सकते हैं।
जी चलिए सर, बहुत अच्छी आपने जानकारी दी हमारे दर्शक भाई, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
नमस्कार सर, धन्यवाद।